हेलो फ्रेंस आज हम बनाएंगे लाल वाले चने की सबजी की रेसिपी तो देखिए सबसे पहले मैंने गैस पे कुकर रख दिया इसमें तेल डाल दिया है तीन से चार चमस तेल अच्छे से गरम हो जाये तो इसमें हम डाल देंगे कुछ खड़े मसाले खड़े मसाले में जीरा, तेजपाद, डालचीनी, इलाची, लॉंग, सुखी, लाल मीच, हींग डाल देंगे और इन्हें अच्छे से चटक जाने देंगे फिर इसमें हम डाल देंगे दो प्याज स्लाइस में कटे हुए इन्हें भी हलका सा हमें ट्रांस्परेट होने तक ही भुनना इसे जादा नहीं हमें ब्राउन करना है फिर इसमें डाल देंगे अद्रक और लेसुन का दरदरी कुटी हुई फेस्ट और इसे भी अच्छे से भुन लेंगे तो देखिए प्याज हलका सा कलर चेंज हो चुका है फिर इसमें हम डाल देंगे बाकी के मसाले तो चलिए इसमें डाल देते हल्दी पाउडर आदी छोटी चमत एक चमत डाल देंगे लाल मेच पाउडर एक चमत डाल देंगे धनिया पाउडर बारी कटे दो टमाटर डाल कर देंगे यह कि झाल देंगे दो दो यह कि इसमें डाल दें नमक स्वादनुसार unser तो मसाले अच्छे से मीक्स कर लेंगे और और इसे हमें अच्छे से भून लेना है जब तक कि मसाले से अच्छे से ओइल ना छोड़ दे साइट से तब तक हमें मसाले भून लेना है तो देखिए मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसे हम ढख के पकाएंगे ढखने से मसाले जल्दी से पक जाते हैं तो चलिए इस इससे मिक्स कर लिया है, फिर इस में हम डाल दिए भीगोया हुआ चना और आलू, तो देखिए इसमें डाल दिया है चना आलू, फिर इससे भी हमें मसालो के साथ उनन लेना है, कुछ शेकन के लिए इस तरह से उनने गे तो सब्जी बहुती बढ़े है, टेष्टीальным स्वाधि एक से और कप पानी डाल दें आपको ग्रेवी जिस इसाबसे रखनी पतली जाड़ी तरिस इससाबसे आप पानी एट कर सकते हैं फिर इसमें मैंने डाल दिया चोटा आदी-छोटी चमच गरम मसाला और इसे भी मिक्स कर लिया है फिर इससे हम ढकन लगाके तो देखिए इसको बढ़ें कलर आया है और बहुती ज़यादा टेश्टी नीए तो इसमें डाल देंगे, बारीक कटे हुए धनिया, और मिक्स कर लेंगे, तो देखिए कितना बढ़ें कलर आया है, और कितना जट-पट से बनके तयार हो जाता है, इस सब्जी, चलिए इस्वे सर्व कर लेते हैं इससे किसी के भी साथ रोटी पूड़ी चावल के साथ सर्फ कर सकते हैं बहुत ही अच्छा लगता है सभी के साथ और तो देखिए अगर रेसिपी अच्छी लगी तो फ्रेंस प्लेज लाइक कर देना चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब कर ले शेयर करें कमट करें फिर मिले करेंगे अगले रेसिपी के साथ तब तक के लिए वाएं अगले रेसिपी के साथ तब तक के लिए वाएं